UPSC की तैयारी और सेकंड ऑप्शन। अब देखो प्लान बी की बात करें, सेकंड ऑप्शन की बात करें, ये बहुत लोग कहते हैं कि नहीं ज़रूरी होता, लेकिन मेरे हिसाब से कुछ लोगों के लिए ज़रूरी है। अब देखो अगर मान लो तुम एक ऐसी फैमिली से जाते आते हो जहाँ पे तुम कमाओ या ना कमाओ उनको नहीं फ़र्क पड़ता है उतना, वो सिर्फ तुम्हारे ड्रीम को पूरा होता हुआ देखना चाहते हैं, जो कि है तुम्हें डीएम बनते देखना चाहते हैं, ठीक है। तब तो फिर तुम्हारे लिए कोई ऑप्शन बनता ही नहीं है, फिर तुम्हारे लिए एक ही लाइन है, पकड़े रहो, कभी ना कभी तो सफलता मिलेगी। ये उनके लिए यार जो एक लोअर मिडिल क्लास से आते हैं, जिनके घर वालों की पूरी उम्मीद तुम्हारे ऊपर टिकी होती है और वो अपनी खेती थी बेच के तुम्हें दिल्ली पढ़ाने के लिए भेजा है, हॉस्टल का खर्चा दे रहे हैं, सारी चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है। तो जब ये सब चीज़ें कर रहे हैं वो, तो वो चाहते हैं कि तुम डीएम बन के ही वापस आओगे। उनको ये लगता है कि मेरा लड़का डीएम बन के ही वापस आएगा, लेकिन लड़के को पता है कि कंपटीशन की दुनिया में कितनी पीछे है वो। खैर सेकंड ऑप्शन यार रखना चाहिए, लेकिन कब रखना चाहिए इसको बहुत अच्छे से समझ लो। सबसे पहली बात ये होती है कि अगर आप पहले महीने आए हो UPSC की तैयारी करने, अगर आपके पास बिल्कुल पैसा नहीं है, देखो मेरी लैंग्वेज में कभी आप कभी तुम हो जाता है, इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। अगर तुम नौकरी करने तैयारी करने आए हो और अभी अभी आए हो और तुम्हारे पास जेब में एक भी रुपया नहीं है, तुम्हें अभी से करना है, तो तो यार तुम्हें नौकरी के साथ ही तैयारी करनी पड़ेगी, फिर कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है। लेकिन घर से तुम इतना पैसा लेके आए हो कि हाँ एक दो साल तो काम तीन साल चल ही सकता है, तो उस कंडीशन में हम ये कहेंगे कोई भी कुछ भी ज्ञान देता रहे कि भैया पाँच हज़ार की नौकरी वहाँ मिल रही, दस हज़ार की नौकरी वहाँ मिल रही, मत ज्वाइन करना, बिल्कुल मत ज्वाइन करना। इसमें तुम अपना टाइम वेस्ट करोगे, एनर्जी वेस्ट करोगे और अपना पूरा जो मिशन है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा, ठीक है, UPSC मिशन। तो इस वजह से अगर तुम्हारे पास पैसा इतना है कि तुम दो तीन साल काम चला लेते हो, तो मेरे हिसाब से तुम्हें कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, कोई प्लान भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें सिर्फ तीन साल अपने आप को घिसना चाहिए UPSC के लिए, पूरी तरीके से घिसना चाहिए। कोई दूसरी अर्निंग के बारे में मत सोचो, लग्जूरियस लाइफ जीने की अभी ज़रूरत नहीं है। जब पैसा आएगा, जब डीएम बनोगे, अपने आप वो लग्जरी मिल जाएगी, लेकिन अभी से वो ज़िंदगी जीने के लिए ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, जब तुम्हारे दो साल हो जाते हैं तुम्हारा एग्ज़ाम नहीं क्रैक होता है, तो तुम थोड़ा सा प्लान बी की तरफ भी सोचो यार। साइड में जो भी तुम्हारी डिग्री चल रही है, साइड में जो भी तुम्हारी पढ़ाई चल रही है, या फिर हम ये कहें कि साइड में कोई अगर जॉब भी चल रही है, समझो मेरी बात को, UPSC की तैयारी कर रहे हो तो यार तुम्हारे पास इतनी अंडरस्टैंडिंग आ गई कि तुम एसएससी लेवल के एग्जाम तो निकाल लोगे। तो अगर तुम्हारे ये एग्जाम भी निकल रहे हैं तो आराम से कर सकते हो, क्योंकि हमने बहुतों को देखा है कि सरकारी नौकरी में रहते हुए UPSC की तैयारी उन्होंने करी और क्रैक भी करी है। यार कांस्टेबल तक UPSC क्रैक कर दे रहे हैं तो उनके पास तो कितना ही टाइम बचता है। तो इस वजह से सेकंड बी जो ऑप्शन बी है या आप कहें प्लान बी है, वो ज़रूर रेडी रखो अपना, लेकिन वो रेडी रखो दो साल के बाद। अभी के लिए जब दो साल गए हो तुम फ्रेशर हो एकदम, ठीक है, एकदम तुम बिगिनर हो, तुम्हारा मन बहुत लगेगा पढ़ने में, तो जितना हो सके आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे, चौदह घंटे घिस दो अपने आप को। इससे होगा क्या, दो साल में तुम इस रीच पे पहुंच जाओगे, वहां पे पहुंच जाओगे तुम, जहां से तुम्हें सिलेबस को कंप्लीट करने में या नया कुछ भी ऐड आता है उसको कंप्लीट करने में डेली के चार से पाँच घंटे से ऊपर नहीं चाहिए तुम्हें, मुश्किल से चार पाँच घंटे डेली के चाहिए फिर एक बार जब तुम उस पोजीशन में पहुंच जाते हो। इसलिए करना बस इतना सा है कि उस पोजीशन तक पहुंचने के लिए दो साल के लिए तुम्हें मेहनत करनी है, और दो साल में अगर नहीं होता है तो कुछ कुछ साइड की चीज़ें ट्राई करते रहो, उन पर भी काम करते रहो और वो तुम्हारा चलता रहेगा पैरेलल। और एक बार अगर कहीं तुम दूसरी जगह सेट भी हो गए तब भी UPSC की तैयारी में कोई डिस्टर्बेंस नहीं आएगा। चार से पाँच घंटे भी अगर तुम डेली के दोगे तब भी तुम्हारा सिलेबस, न्यू पैटर्न जो भी है वो सब कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, Ram Ram, जय हिंद।